हेलो दोस्तों, welcome free circuit lab में आपको स्वागत है। दोस्तों आज मैं बताऊंगा कि original charger कैसे काम करती है, original charger को कैसे रिपेयर करना है। ये वीडियो खास करके original charger के बारे में, चाइना charger के बारे में वीडियो बना चुका हूँ पहले, आई बटन पे और डिस्क्रिप्शन में दे दिया link. Oppo, Vivo, Redmi, Lenovo, Xiaomi जो भी कंपनी है आपके पास, सभी का original charger का सिस्टम लगभग सेम ही रहता है, क्योंकि फिजिक्स सबका सेम ही होता है, कंपनी चाहे अलग हो। दोस्तों मेरे पास तीन बोर्ड है, इसमें से दोनों है टू एम्पियर करके और एक है one point three five ampere का। तो ये दोनों है एसुस का और ये है आपका redmi का। ओके दोस्तों, हम स्टेप बाय स्टेप आगे बढ़ेंगे। पहले इस डायग्राम को देखेंगे charger कैसे काम करती है, उसके बाद original charger में हम देखेंगे क्या क्या सेक्शन है, किस तरह से ये काम करती है और कैसे रिपेयर करना है। दोस्तों इसमें देखिए पहले एसी 220 वोल्ट इन हो रहा है, ये जाएगा आपका एक फ्यूज में। ओके, तो हमारा एसी इन हो रहा है यहाँ से। ओके, तो यहाँ से जाएगा एक फ्यूज में, जैसे कि आप देख पा रहे हैं एल के पास एक फ्यूज लगा हुआ है। ये जो रजिस्टर है ये एक फ्यूजेबल रजिस्टर है। ओके, तो ये लाइव पहुंच गया यहाँ और न्यूट्रल जो है डायरेक्ट पहुंच गया यहाँ पे, ठीक है। और ये जो चिप देख रहे हैं ये एक ब्रिज रेक्टिफायर चिप है जो कि एसी से डीसी बनाती है। ओके, इसमें चार डायोड है इस चिप के अंदर। अब इसके बाद ही फिल्टर कैपेसिटर है जो कि इस एसी 220 वोल्ट को डीसी 311 वोल्ट में कन्वर्ट करेगी। ओके, तो यहाँ से आप देख पा रहे हैं फिल्टर कैपेसिटर इसके बगल में ही लगा हुआ है। ओके, ये फिल्टर कैपेसिटर है। फिर इस कैपेसिटर में फिल्टर होने के बाद ये जाती है एक इंडक्टर में, ये बेटर फिल्ट्रेशन के लिए, ठीक है। इंडक्टर इसके बाद होगा, इसके बाद और एक कैपेसिटर रहेगा छोटा, इससे थोड़ा सा छोटा। ओके, सभी में सेम है। देखिए इसमें भी ये है आपका इंडक्टर का काम करती है। ओके, तो इसलिए यहाँ पे इंडक्टर नहीं है, ये एक कॉमन मोड कॉयल दिया हुआ है, यही इंडक्टर का काम करती है। और इसमें भी इंडक्टर है, देखिए कैपेसिटर इंडक्टर कैपेसिटर। ओके, तो इसमें भी छोटा बड़ा कैपेसिटर था, मैंने दोनों को सेम लगा दिया, एक बार खराब हो गया था ये। ओके, अब इसमें देखेंगे उसके बाद कहाँ जा रही है लाइन। ओके, उसके बाद डीसी 311 वोल्ट बन गया, उसके बाद जाएगा स्विचिंग सर्किटरी में। ओके, तो हमारे पास इस कैपेसिटर में डीसी आ गया 310 वोल्ट। ओके ओके दोस्तों, इसके बाद जाएगा स्विचिंग ट्रांजिस्टर में। ओके, तो इसमें आप देख सकते हैं ये जो ड्राइवर सर्किट की आईसी है, ये ड्राइवर आईसी है, ये बहुत ही छोटा, लेकिन दूसरा charger में देखिए आईसी थोड़ा सा बड़ा दिया हुआ है, इसमें भी आईसी बड़ा है। तो इसका मतलब क्या है, इस आईसी के अंदर ही स्विचिंग ट्रांजिस्टर बिल्ट इन है, लेकिन इसमें छोटा आईसी होने की वजह से इसके अंदर स्विचिंग ट्रांजिस्टर नहीं होगा। तो इसका ट्रांजिस्टर कहीं बोर्ड में लगा हुआ रहेगा या फिर यहाँ पे थ्रू होल कंपोनेंट में लगा हुआ रहेगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप इसके अंदर जो स्विचिंग ट्रांजिस्टर है यहाँ पे है इस इसके अंदर। तो इस ग्लू को मैंने हटाने की कोशिश की, लेकिन इस ट्रांजिस्टर के ऊपर फोर्स पड़ रहा है, ये इस पीसीबी के ट्रैक को ब्रेक कर सकता है, तो इसलिए मैं इसको अभी रहने देते हैं। तो इसके अंदर आपको क्लियरली दिख रहा है इसके अंदर ट्रांजिस्टर है। और इसमें आप देख पा रहे हैं इसमें भी एक मॉस्फेट लगा हुआ है, देखिए यहाँ पे। तो इसमें आईसी भी है, साथ में मॉस्फेट भी है। तो ये थोड़ा सा अच्छा charger है redmi की तरफ से, और ये एसुस की तरफ से है। इसमें इस आईसी के अंदर ही बिल्ट इन है आपका स्विचिंग ट्रांजिस्टर, इसलिए देखिए यहाँ पे थोड़ा बड़ा बड़ा सोल्डरिंग किया हुआ रहेगा।
दो तीन पिन एक साथ करके। तो इसका मतलब है इसके अंदर ही मॉसफेट बिल्ट इन है, ओके। तो स्विचिंग सर्किट भी हमारा हो गया। तो 311 वोल्ट पीडब्ल्यूएम इससे बन जाएगी, यानी 311 वोल्ट डीसी को स्विच करके 311 वोल्ट की स्क्वायर वेव बन जाएगी, ठीक है। और ये ड्राइवर मैंने लिखा क्योंकि ये ड्राइवर आपका ये आईसी है, ओके, छोटा वाला आईसी। फिर आपका आ जाएगा ये ट्रांसफार्मर में, ओके। तो ये जो ट्रांजिस्टर है ये बेसिकली एक ट्रांसफार्मर को स्विच करती है, तो इसको लेकर समझा रहा था। तो ये ट्रांजिस्टर इस ट्रांसफार्मर को स्विच कर रही है, ठीक है। इस ट्रांसफार्मर का तीन कॉइल रहेगा, एक है सेकेंडरी, दोनों है प्राइमरी, ओके। बेसिकली ये प्राइमरी नहीं है, एक प्राइमरी होती है, एक सेकेंडरी होती है और एक होती है ऑक्सिलियरी कॉइल, ओके। तो ऑक्सिलियरी कॉइल एक तरह से सेकेंडरी ही आप इसको मान सकते हैं। ये क्यों दिया हुआ रहता है, इस ड्राइवर सर्किट को भी पावर चाहिए, तो इसलिए यहाँ से ये पावर लेती है इस कॉइल से, ओके। तो हमारे पास ये ट्रांसफार्मर है, तो इसकी प्राइमरी साइड कहाँ है, ये है प्राइमरी साइड, ओके, जो आपका ट्रांजिस्टर के बिल्कुल पास रहेगा प्राइमरी साइड, ओके। और ये है आपका सेकेंडरी की ऑक्सिलियरी सेकेंडरी, ओके, जो कि इस ड्राइवर सर्किट को पावर देती है। तो यहाँ से पावर आ जाती है इस ड्राइवर सर्किट में, ओके। तो इस पावर को देने के लिए यहाँ से एक एसएमडी डायोड लगा हुआ है। इसके बाद इस डायोड से कनेक्शन आके इस कैपेसिटर में फिल्ट्रेशन होती है और इस आईसी को पावर मिलती है, ओके। फिर इस आईसी इस ट्रांजिस्टर को ड्राइव करती है, फिर ये स्विचिंग होती है इसके अंदर, और स्विचिंग होकर जो सेकेंडरी से कनेक्शन निकलती है, ये है आपका सेकेंडरी की कनेक्शन, ओके, ये दोनों। और इसके लिए आपका सेकेंडरी है यहाँ पे इस यूएसबी के बगल में, और इसका भी सेकेंडरी आपको देखिए एक तार देखिए दिया हुआ रहेगा सेकेंडरी, ओके। अब इस ट्रांसफार्मर की सेकेंडरी से जो लाइन गया वो एक शॉटकी डायोड और एक कैपेसिटर में जाएगा रेक्टिफिकेशन के लिए, ओके। तो ये आपका सेकेंडरी है, ये आ जाएगा एक डायोड आईसी में, ठीक है, ये एक डायोड चिप है। इसके बाद आ जाएगा कैपेसिटर में, ओके। तो यहाँ पे देख सकते हैं एक कैपेसिटर है और यहाँ पे एक कैपेसिटर है। तो ये दोनों कैपेसिटर बेसिकली पैरेलल में है, तो इसमें भी सेम यहाँ से आ जाती है, देखिए कनेक्शन, ओके, ये सेकेंडरी है। सेकेंडरी से देखिए कनेक्शन एक डायरेक्ट चला जाता है आउटपुट में और बाकी है डायोड के अंदर जाती है। तो यहाँ पे दो डायोड लगा हुआ है, दोनों ही शॉटकी डायोड होगा। शॉटकी का मतलब है थोड़ा सा फास्ट डायोड होता है, speedy, okay, ultra fast diode बोला जाता है शॉटकी को। तो ये शॉटकी डायोड के अंदर से ये आ जाएगा आउटपुट में, ओके। और दोस्तों इस स्विचिंग ट्रांसफार्मर में जो स्विचिंग हो रही है, इसकी जो पीडब्ल्यूएम है इसकी पल्स विड्थ के ऊपर डिपेंड करती है कितना ये वोल्टेज देगा। पल्स विड्थ का मतलब क्या है, एक एक पल्स का जो ड्यूरेशन टाइम, इसको पल्स विड्थ बोला जाता है। ये अगर शॉर्ट विड्थ है तो इसको अगर आपने बढ़ा दोगे तो ये हो जाएगा लॉन्ग विड्थ। इसके बाद जो ऑफ टाइम ऑन टाइम के बीच में जो डिफरेंस, ठीक है, तो इतना अगर ऑन टाइम हुआ, बाकी इतना ऑफ टाइम, फिर एक ऑन टाइम इतना, तो ये पल्स विड्थ आप मान लीजिए टेन परसेंट, अगर ये ऑन टाइम ज़्यादा है और ऑफ टाइम बहुत ही कम है, फिर भी ये ऑन टाइम आ गया फिर, ओके, तो ये है नाइन्टी परसेंट ड्यूटी साइकिल। तो इसको ड्यूटी साइकिल बोलते हैं। तो इस ड्यूटी साइकिल के ऊपर डिपेंड करती है इसमें वोल्टेज कितना आएगा, ओके। और इसमें करंट रेगुलेशन काम करती है, इस ट्रांजिस्टर के अक्रॉस करंट को मेजर किया जाता है कि इसमें कितना करंट जा रहा है, वही इसकी करंट और शॉर्ट सर्किट प्रोटेक्शन को देती है। तो इन सब प्रोटेक्शन और इस पल्स विड्थ को स्विच करने के लिए, ताकि कितना वोल्टेज आउटपुट में आ रहा है वो कंटिन्यूअसली मॉनिटर करने के लिए एक फीडबैक सर्किट रहती है। तो इस original charger में फीडबैक सर्किट यहाँ से जाती है, ओके, यहाँ से ये ड्राइवर में जाती है फीडबैक सर्किट इससे ऑक्सिलरी कॉइल से। और कोई भी जो जेनेरिक अडाप्टर आती है चाइनीज की तरफ से, तो उसमें एक ऑप्टोकपलर से फीडबैक दिया जाता है। तो आउटपुट से ऑप्टोकपलर रहती है और वो ऑप्टोकपलर इस ड्राइवर सर्किट को स्विच करती है, तो यहाँ से फीडबैक मिल जाती है। और इसमें ऑप्टोकपलर नहीं रहती है, तो इन सब चार्जर में ये ऑक्सिलियरी कॉइल से ही फीडबैक जाती है इस आईसी को, ओके, ड्राइवर आईसी को। और दोस्तों इस चार्जर में ये जो कैपेसिटर आप देख पा रहे हैं, ये वाला नीला, ये कैपेसिटर है आपका सेफ्टी कैपेसिटर, क्लास वाई की सेफ्टी कैपेसिटर बोला जाता है इसको। तो इसका मतलब क्या होता है, अगर इस प्राइमरी साइड के कुछ भी करंट की कोई लीकेज इस सेकेंडरी साइड में ब्लीडिंग हो रहा है, मतलब करंट लीकेज हो रहा है सेकेंडरी में, वो इस कैपेसिटर से वापस प्राइमरी में चला जाता है। तो इस वजह से आपको इसमें हाथ देने से कोई भी शॉक लगने का कोई भी आपका रिस्क नहीं रहता है, ओके। और दोस्तों एसएमडी कोड रीड करने का तरीका आपको बता देता हूँ। सबसे आसान तरीका जो है, एसएमडी की जो कोड है, इन कोड में से तीन नंबर आपको दिख, दिखेगा। इन तीन नंबर को आपको लिखना है। पहले की जो दो नंबर है इन दोनों का आप लिख लीजिए टू सेवन, और लास्ट की जो है इतना जीरो लगाना है, मतलब लास्ट में फोर है, मतलब चार जीरो लगाना है, मतलब ये दो सौ सत्तर के की रेजिस्टेंस है, ओके। जैसे कि यहाँ पे देख पा रहे हैं टू आर जीरो जीरो, मतलब है ये टू ओम की रजिस्टर है, टू पॉइंट जीरो जीरो, are बीच में है मतलब वहाँ पे एक पॉइंट देना है, ठीक है, तो टू पॉइंट जीरो जीरो। दोस्तों हमने चार्जर का वर्किंग प्रिंसिपल तो सीख लिया, अब हम बात करेंगे कि इसको रिपेयर कैसे करना, क्या क्या पॉसिबल प्रॉब्लम आ सकती है। दोस्तों खराब चार्जर को खोलने के बाद आपको पहले इस सर्किट में हाथ मत दीजिए, क्योंकि इसमें तीन सौ ग्यारह वोल्ट इस कैपेसिटर में चार्ज रहती है, तो इसको पहले डिस्चार्ज करना है। डिस्चार्ज करने के लिए आप क्या करेंगे, किसी एक कैपेसिटर का दोनों लीड को आपको शॉर्ट करना है, देखिए, ओके। तो ये हो जाने के बाद आपका ये सेफ हो गया, अब इसमें आप टच कर सकते हैं, शॉक नहीं लगेगा। दोस्तों पहला जो प्रॉब्लम है एट्टी परसेंट चार्जर में आती है, ये फ्यूजेबल रजिस्टर खराब हो जाती है, ओके, ये फ्यूज उड़ जाती है किसी वजह से, यहाँ पे ज़्यादा लोड पड़ने की वजह से या फिर किसी वजह से ये फ्यूज उड़ जाती है। तो इसमें आपको टू पॉइंट टू ओम के रजिस्टर लगाना है, हाफ वाट की, ओके। तो ये दो रेड बैंड है, मतलब ये टू पॉइंट टू है, बाकी दोनों गोल्ड है, फिर ब्लैक है, ओके। तो इसमें भी ये पहले रहेगा, जहाँ पे ये एसी इन हो रहा है यहाँ पे पहले रहेगा, लाइव की जो तार है यहाँ से पहले इस रजिस्टर में जाएगा, फिर ये सर्किट में घुसेगा। कंटिन्यूटी मोड में ये बीप करेगा अगर ये ठीक है तो, ओके।
अब बात करते हैं दूसरा प्रॉब्लम क्या आती है इसमें। अगर आपका चार्जर ऑन नहीं हो रहा है या फिर कभी कभी ऑफ हो जाता है और कभी कभी चालू रहता है, मतलब कभी कभी काम करता है कभी कभी नहीं करता है, ठीक है, उसका प्रॉब्लम है आपका स्टार्टअप रजिस्टर खराब हो गया। स्टार्टअप रजिस्टर का मतलब क्या है, मैंने जो पहले ही बताया, ये जो ड्राइवर सर्किट मतलब ये जो ड्राइवर आईसी है, इसको तो पावर मिलना चाहिए, नहीं तो ये काम नहीं करेगा। तो इसको पावर कैसे मिलता है, ये जो ट्रांसफार्मर की ऑक्सिलियरी कॉइल है इसी से इसको पावर मिलता है। लेकिन ये ट्रांसफार्मर तो पहले ऑफ है, तो इसको ऑन करने के लिए इसको तो पहले स्विचिंग एक बार करना पड़ेगा, तभी ये ट्रांसफार्मर ऑन होगी, फिर तो यहाँ पे वोल्टेज आएगी। तो वो पहला स्विचिंग कहाँ से होगा? पहला स्विचिंग करने के लिए दो रजिस्टर से इसको हाई वोल्टेज की सप्लाई दिया जाता है, जहाँ पे ये फिल्टर में 311 वोल्ट डीसी बना, यहाँ से एक मेगा ओम की रेंज में रजिस्टर रहती है और उसी से इसको पावर दिया जाता है इस तरह से। ओके, हाई वोल्टेज से एक रजिस्टर, फिर ये आईसी में आती है पावर। ओके, तो उस रजिस्टर को हमें ढूंढना है। अगर आपका थ्रू होल कंपोनेंट है तो इसकी कलर कोड में एक ग्रीन बैंड रहेगी जो कि दर्शाता है कि ये मेगा ओम की रजिस्टर है। और अगर आपके पास ये original charger में एसएमडी रजिस्टर लगा हुआ है तो एक रजिस्टर आपको ढूंढना है जहाँ पे लास्ट में कोड फाइव रहेगा। ओके, तो यहाँ पर देख सकते हैं सभी में फोर रहेगा, मतलब ये किलो ओम की रेंज में है। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये फाइव रहेगा लास्ट में। ओके, थ्री नाइन फाइव मतलब ये थ्री पॉइंट नाइन मेगा ओम की है। इसमें ढूंढते हैं लास्ट में फाइव कहाँ पे है। यहाँ पर देख सकते हैं टू जीरो फाइव मतलब ये टू मेगा ओम की है। ओके, और इस, ये भी टू जीरो फाइव है। तो ये दोनों सीरीज में है। original charger में दोनों सीरीज में रहता है इसलिए क्योंकि अगर एक शॉर्ट सर्किट होकर फेल हो गया तो पूरा करंट इसमें आ जाएगी, लेकिन अगर दो सीरीज में लगा हुआ है, अगर एक फेल भी हुआ तो एक शॉर्ट नहीं होगा, एक शॉर्ट होगा। तो यहाँ से आपको रजिस्टर मिलेगा, तो ये इसमें हाई वोल्टेज घुस के खराब नहीं करेगा इसी को। तो ये ओरिजिनल वालों कुछ सोच के ही लगाता है दोनों को सीरीज में। तो इस रजिस्टर को आपको चेंज करना है। तो ये जो मेरा चार्जर है इसमें ये प्रॉब्लम आ रही थी, तो इसमें हम देखेंगे ये जो S M D register three nine five वाला ये ठीक है या नहीं। ओके, तो देखिए ये जो रजिस्टर है ये थोड़ा सा साइड से ये फटा हुआ है, देखिए साइड से ये उड़ गया। एस एम डी रजिस्टर ऐसे उड़ता है, देखिए ये साइड से उड़ गया, ये थ्री नाइन फाइव जो सेकंड वाला है साइड से ये उड़ गया, मतलब ये आपका खराब हो गया है। और इतना ज़्यादा रजिस्टर को आप इस मल्टीमीटर से मेजर नहीं कर सकते क्योंकि इसमें टू मेगा ओम में लास्ट लिमिट है। तो कैसे मेजर करना हाई रेंज की रजिस्टर, वो इस वीडियो में आ रहा है। ओके, तो इसको अगर आप चेंज कर दोगे तो ये चार्जर रेडी हो जाएगा। और तीसरी प्रॉब्लम जो आती है, इसकी आउटपुट ब्लिंक करता रहता है, तो उसका प्रॉब्लम की वजह है आपका कैपेसिटर। ओके, तो आपको कैपेसिटर चेक करना है, ये इनपुट की कैपेसिटर भी फेल हो सकती है या फिर आउटपुट की भी फेल हो सकती है। तो आपको इन कैपेसिटर को देखना है कौन सा फटा हुआ है। कैपेसिटर अगर फेल हो जाए तो फटा हुआ रहेगा या फिर ऐसे ये निकला हुआ रहेगा थोड़ा सा ये केस। ओके, तो इस तरह से आपको पता चलेगा। तो उन सेम वैल्यू का आप कैपेसिटर लगा दीजिए तो आपका ये चार्जर ठीक हो जाएगा। ओके, ये डिस्चार्ज करने से अगर आप यहाँ पे फायरिंग देख पाए तो इसका मतलब है इसकी स्विचिंग नहीं हो रहा है, मतलब इसकी प्राइमरी साइड में प्रॉब्लम है। हो सकता है स्टार्टअप रजिस्टर में प्रॉब्लम, या फिर हो सकता है ये ड्राइवर सर्किट खराब हो गया, ये आईसी, या फिर हो सकता है इसकी ट्रांजिस्टर खराब हो गया जो कि इस तरफ रहती है इन सब चार्जर में। ओके, जहाँ पे ये छोटा ड्राइवर रहती है या फिर एक मॉसफेट जहाँ पे दिया हुआ रहता है इस तरह में। अगर आपका प्रॉब्लम इसमें मैंने नहीं बताया फिर भी आप इसको ठीक कर पाएंगे, क्योंकि आपने पूरा इसकी वर्किंग प्रोसेस सीख लिया। आप थोड़ा सा दिमाग लगाने से आपका प्रॉब्लम पता चल जाएगा। तो दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा कमेंट्स में बताना, अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर देना। और एक charger repairing या फिर एस एम पी एस के बारे में एक प्लेलिस्ट क्रिएट किया, लास्ट में जो वीडियो आएगा उसको आप देख लेना। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो मेरा दूसरा वीडियो देखिए, जहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक्स के बारे में बहुत कुछ आप सीख पाएंगे और बहुत नया नया ट्रिक्स भी सीख पाएंगे मेरा वीडियो से। तो इस वीडियोज को आप जरूर चेक कर लेना। So thank you for watching guys, I will see you in my next video.